आज के लेक्चर में हम जो चीज़ देखने वाले हैं वो हमारी है वर्ण व्यवस्था। सबसे पहले इस लेक्चर को प्रोसीड करने से पहले मैं कुछ ट्रांसलेशन एरर जो सिलेबस में है उसको क्लियर करना चाहता हूँ। आप जब सिलेबस उठा के देखेंगे तो वहाँ पे लिखा हुआ है इंग्लिश में कास्ट सिस्टम, है ना। अगर Varna को आप कम ट्रांसलेट करने की कोशिश करोगे, Varna System को आप ट्रांसलेट करने की कोशिश करोगे तो कास्ट ही आएगा, बट Varna और कास्ट अपने आप में अलग चीज़ें हैं। वर्ण जो हिंदी मीडियम में वर्ण लिखा हुआ है वो सही लिखा हुआ है, वर्सेस कास्ट सिस्टम ये अपने आप में अलग चीज़ें हैं। तो वर्ण को वर्ण की तरह ही पढ़ा जाता है इंग्लिश में, और हिंदी जब जाति व्यवस्था पढ़ते हैं तब हो जाता है वो कास्ट सिस्टम। तो ये क्रॉस चेक कर लीजिएगा आप पहले। तो हम पहले वर्ण सिस्टम को भी देखेंगे, कास्ट सिस्टम को भी देखेंगे, और फिर दोनों के बीच में थोड़े से डिफरेंस को समझते हुए इस चीज़ को क्लोजअप करके हम आ, कौन सी चीज़ पढ़ने लगेंगे, हम मैरिजेस मतलब विवाह को पढ़ने लगेंगे। तो वर्ण व्यवस्था में सबसे पहले समझने से पहले देखते हैं कि वर्ण का मतलब क्या है। तो पहले क्या था, वैदिक पीरियड चल रहा था अपना। तो वैदिक पीरियड जब चलता है तो शुरू में मतलब ऋग्वैदिक वैदिक आता है, फिर उसके बाद अपना आ जाता है लेटर वैदिक। तो लेटर वैदिक पीरियड मतलब चीज़ें और रिजिड होते जाती हैं, समाज और बेकार होते जाता है। तो वैदिक पीरियड में क्या होता था कि सोसाइटी को डिवाइड कर दिया गया था on the basis of colour. और ये जो सिस्टम था उसमें जैसे हमारा ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र थे। तो ये जो डिवीज़न था वो ऑक्यूपेशन के बेसिस पे था, मतलब कौन का कि, किसका कौन सा काम होगा। तो सोसाइटी में स्ट्रक्चरल डिवीज़न करने से क्या होता था कि अगर हम डिवीज़न कर लेंगे प्रॉपर कि भैया तुम्हारा ये काम है, हमारा ये काम है, तो सोशल हार्मनी बढ़िया बनी रहेगी और काम कर मतलब एक सोशल स्ट्रक्चर और सोशल पीस बहुत अच्छे से मेंटेन रहेगी। बट लेटर क्या हो जाता है कि जैसे जैसे लेटर वैदिक पीरियड आने लगता है तो ये Varna System में कास्ट्स को जोड़ दिया जाता है और फिर उसको जन्म के आधार पर उसको कर दिया जाता है कि जिसकी जो जाति रहती है उसको चेंज नहीं कर सकते, और फिर कॉन्फ्लिक्ट्स पैदा होने लगते हैं, अनटचेबिलिटी आने लगती है। इसी कारण होता है कि बौद्ध और जैन धर्म पैदा होता है, क्योंकि इतने कॉम्प्लेक्सिटीज़ थी हिंदू धर्म के अंदर पैदा होने लगी थी। बट Varna System बहुत अच्छा था। क्यों अच्छा था हम वो देखते हैं उस चीज़ को। तो सबसे पहले देखते हैं कि कलर, इसका मतलब होता है colour. Varna is is from the root vari which means choice according to inheritant inheritant trait. मतलब ये कौन से शब्द से बना है, वरी से, जिसका मतलब होता है इनहेरिटेंट ट्रेट, मतलब जिस कौन सा काम किसको भाता है। कई लोग को हाउस होल्डिंग वाले काम पसंद है, कई को पढ़ाई लिखाई करना अच्छा है, वेदों का ज्ञान पढ़ना नॉर्मल जीवन जीने से लगता है, कई को लगता है कि हम युद्ध में लड़ें। तो सबके अलग अलग ट्रेट होते जाते हैं, पर जैसे जैसे आदमी बड़ा होते जाता है उसको समझ में आता है कि मैं ये काम को पसंद करता हूँ। तो काम आप चॉइस करते थे अपनी इच्छा के इस आधार पे। तो division of society on the basis basis of वर्क, मतलब इसमें वैदिक पीरियड में बेसिस, वैदिक पीरियड का सोसाइटी का डिवीजन था ये। और इसमें क्या हुआ था कि जो कलर था वाइट और ब्लैक किसको दिया गया था, वाइट दिया था आर्यंस को और ब्लैक द्रविड़ को दिया था। तो इसके बारे में पता कहाँ पे चलता है, तो this system found in tenth mandal, दसवां मंडल है जिसे पुरुषोक्त कहा गया ऋग्वेद में। तो उसमें सोसाइटी को डिवाइड कर दिया था चार वर्णों में, क्लास में। तो उसमें क्या था, माउथ था ब्राह्मण के लिए, आर्म यूज़ किया गया था क्षत्रिय के लिए, जांघ यानी थाई यूज़ किया था वैश्य के लिए, और पैर यूज़ किया गया था शूद्रा के लिए। तो इसमें क्या, इसको डिवाइड करने के पीछे ये था कि अगर आप सेंसेस पे ही चिपके रहोगे तो आप शूद्रा हो, थोड़ा सा सेंसेस से ऊपर उठोगे, घर गृहस्थी का जान चीज़ें जानने लगोगे तो वैश्य, और थोड़ा आप सेंसेस से ऊपर उठ के दूसरों के लिए युद्ध करोगे, राष्ट्र के लिए काम करोगे तो क्षत्रिय, और जब आप पूरी तरीके से सेंसेस से ऊपर उठ गए तो आप हो जाते हो ब्रह्म। तो ये था इसका बेसिस एक प्रकार से, ना कि मतलब आपको सेंसेस से ऊपर उठ के कॉन्शियसनेस के ऊपर बढ़ना है, इनका ये मकसद था। इसको ऊपर ऊपर नहीं पढ़ेंगे अपन, समझेंगे कि क्या है इसका वास्तविक मकसद। तो मैं आपको वही समझाऊंगा और कैसे ये कॉन्टेम्प्रेरी टाइम में कितने रिलेवेंस रखता है Varna System. तो डिवीजन ऑफ सोसाइटी क्लासीफाइड कर दिया अपन based on racial difference, colour के बेसिस पे, बेस्ड ऑन ऑक्यूपेशनल डिफरेंस, मतलब आप कौन सा काम ऑक्यूपाई करोगे, कौन से काम पे आप अपने जीवन को निर्वाह करोगे, इस चीज़ पे सोसाइटी को डिवीजन कर दिया। तो जो गुण होते हैं, हर एक जो Varna है उसके कुछ गुण होते हैं। तो हिंदू धर्म में तीन गुणों की बात किया है, सात्विक, राजस, राजसिक और तामसिक। राजसिक, सात्विक और तामसिक। तो सात्विक मतलब होता है डिवाइन क्वालिटीज, मतलब वो गुण जो लॉ, नॉलेज, विजडम ऐसी चीज़ों की बात करते हैं वो सात्विक कहलाते थे। राजसिक मतलब आप मटेरियलिस्टिक चीज़ों से बंधे हुए रहते हो, जैसे कि पैशन, वायलेंस, मतलब युद्ध हमारा, राष्ट्र हमारा, इन सब चीज़ों से। लेकिन सात्विक वाला बोलता है वसुधैव कुटुंबकम, सब एक है, भाईचारे से रहो, ज्ञान की बातें करता है, उपनिषदों का पाठ की बात करते हैं, जो ब्राह्मण लोगों के पास सात्विक गुण रहता है। तामसिक मतलब मैं मैं मतलब पूरी तरीके से आप सेंसेस में हो, मेरा घर, मेरा शरीर, मेरे बच्चे, मेरा सब कुछ। तो ये क्या होता है कि आपके it obstruct us understanding the happiness, happiness समझने से के लिए ये बाधा बनते हैं। और ये डार्कनेस और इग्नोरेंस इसके एग्जाम्पल हैं, मतलब इस क्वालिटीज जिसके अंदर इग्नोरेंस रहता है, नॉलेज की और अग्रसर ही नहीं होगा, इग्नोर करेगा, और वो डार्क मतलब डार्क ही रहेगा उसका जीवन, ब्राइट तो हो नहीं सकता। अब देखते ब्राह्मण क्या थे और इनका काम क्या था। देहो सात्विक क्वालिटी, सीधी बात है, वेदों का पाठ करोगे तो आप सेंसेस से ऊपर उठकर कॉन्शियसनेस के ऊपर बढ़ने लगोगे, एस टू सी आप जाओगे। उसके बाद इनकी कौन कौन सी ड्यूटीज़ थी, तो इनकी to perform yajna and get it done, मतलब यज्ञ करना और करवाना इनका काम था। डोनेटिंग एंड एक्सेप्टिंग डोनेशन, मतलब डोनेट करते थे, अपने पास ज़्यादा है तो बांट देते थे, कम है तो मांग लेते थे बैगिंग करके। Studying and teaching Vedas, Vedas को पढ़ाते थे और खुद भी पढ़ते थे। क्षत्रिय, अब क्षत्रिय मतलब वो हो गए, they have the qualities of sattvic and rajasic, मतलब इनके पास थोड़ा मटेरियलिस्टिक तरीके से आप चिपके हुए भी हैं, क्योंकि राज की सेवा करना है, रा, राज की सेवा, युद्ध लड़ना है, तो ये राजसिक हो गए। सात्विक मतलब थोड़ा वेदों का ज्ञान है तो आप समझते हैं कि हमको दूसरों की ही सेवा करना है। तो इनका काम क्या था, टू प्रोटेक्ट मतलब रक्षा करना, टू स्टडी मतलब अध्ययन करना, टू परफॉर्म यज्ञ मतलब यज्ञ करना, टू डोनेट मतलब दान देना। तो Vedas called this varna as rajanya. वेदों ने इनको राजन्य कहा था। राजन्य इसलिए कहा था, मतलब अगर इसका इंग्लिश ट्रांसलेट करोगे तो डिप्लोमेसी, तो दो राज्यों के बीच में वार्ता करने का माध्यम क्षत्रिय होते थे। तो जैसे राम भगवान थे क्षत्रिय कुल के थे, इसलिए उन्हें क्षत्रिय कहा गया था, क्योंकि वो राजा थे और राज का प्रोटेक्ट करने का काम था उनको। तो डिप्लोमेसी में क्या होता था कि दो, दो राज्यों के बीच में वार्ता करने का मध्यस्थता का काम करते थे, इसलिए इन्हें वेदों में इन्हें राजन्य कहा गया है। अब वैश्य, दे है राजसिक एंड तामसिक। अब राजसिक मतलब तुम बाउंड हो गए मटेरियलिस्टिक चीज़ों से, और थोड़ा तामसिक भी हो जाओगे, क्योंकि आप, जैसे जैसे आप ग्रह गृहस्थी की चीज़ों के साथ पैदा होने लगोगे तो आपको सेंसेस में मैं मैं ज़्यादा पैदा होने लगेगा। According to Bhagavad Gita main function of Vaishya was dialogue, मतलब वार्ता करना इनका मेन फंक्शन था। तो लेकिन वार्ता का मतलब क्या था उसमें, फार्मिंग, एनिमल हस्बेंड्री और कमर्शियल एक्टिविटीज़। अब इनका मेन ऑक्यूपेशन देखते हैं, टू प्रोटेक्ट, टू प्रोड्यूस मतलब उत्पादन करना, टू स्टॉक संग्रहण करना, और टू स्टडी मतलब पढ़ाई करना वही, और टू डोनेट मतलब दान देना। अब देखते हैं शूद्र, दे हो तामसिक क्वालिटीज, मतलब जितनी भी चीज़ें तो डार्कनेस की ओर ले जाएंगी, मतलब आप सीधे आप सेंसेस से ही जुड़े हुए हो, तो आपको द्विज मतलब द्विज में कौन सी चीज़ें आते थे उनकी सेवा करना पड़ेगा, क्योंकि ट्वाइस बॉर्न मतलब स्पिरिचुअल बॉर्न हो चुका है ऊपर वालों का, ब्राह्मण, क्षत्रिय और वैश्य। They do not have any right, उनके पास कोई अधिकार नहीं थे। तो सीधी बात है, जो आदमी सेंसेस के साथ जुड़ा रहेगा वो डार्कनेस की ओर ही बढ़ा रहेगा। तो Varna System ने एक प्रकार से ये कह दिया कि यार ठीक है, तुम ये भी नहीं कर पा रहे तो यही कर लो, मतलब जीवन नर्क करने से अच्छा तुम ऊपर वालों को ही सर्व कर लो। तो इसमें ना ही कोई पावर की बात करी थी कि ऊपर ऊपर वाले हाई हो गए, ना ही इसमें ये बात कही थी कि वो डोमिनेट करेंगे नीचे वालों को। इसमें सिर्फ क्लासिफिकेशन कर दिया था सोसाइटी का, ये एक सोसाइटी है तो उसका क्लासिफिकेशन कर दिया ताकि फंक्शनिंग अच्छी हो सोसाइटी का, हम एक दूसरे से इंटरडिपेंडेंट हो जाएं और एक दूसरे की लाइफ सस्टेनेबिलिटी के लिए हम काम करते रहें। तो अब देखते हैं Varna System की कौन सी कौन सी पॉजिटिव्स थे। Division of society was done on the basis of work, this ensured labour specialisation and did not create conflict. मतलब सोसाइटी का डिवीजन कर्म के आधार पर कर दिया गया, इससे क्या हो गया, लेबर स्पेशलाइजेशन हो गया, मतलब श्रमिकों का स्पेशलाइजेशन हो गया कि तुम्हारा काम ये है, तुम, तुम मतलब लोगों के बीच में काम का डिवीजन कर दिया कि तुम ये काम कर सकते हो, तुम ये कर सकते हो। और इसमें भी ऐसा था कि मान लो शूद्रा शूद्र ब्राह्मण बन सकता है, मतलब सेंसेस से कॉन्शियसनेस के ऊपर आदमी बढ़ सकता है। इसमें ऐसा कुछ नहीं था कि शूद्र शूद्र ही रहेगा जीवन भर, नहीं। अगर वो आदमी को लगा यार बहुत हो गया, मैं सेंसेस तक ही जी लिया, जीवन नर्क हो रहा है, मेरे को समझना है वास्तविक जीवन क्या है, तो वो ब्राह्मण बन सकता है वेदों का पाठ करके, लोगों की सेवा करके और जी, जीवन को सही तरीके से समझ के।
तो इससे क्या हुआ, कॉन्फ्लिक्ट नहीं हुआ। इट वाज एन इग्लिटेरियन, समतामूलक सोसाइटी थी, मतलब सब समान थे, because everyone understand each other's role. तो इग्लिटेरियन सोसाइटी थी, तो हम एक दूसरे का नेचर समझते थे। It was flexible in nature, मतलब वही है कि ब्राह्मण क्षत्रिय क्षत्रिय बन सकता है, क्षत्रिय वैश्य बन सकता है, वैश्य क्षत्रिय बन सकता है, मतलब टॉप टू डाउन भी सकते हो और बॉटम टू अप भी जा सकते हो। जो आदमी ब्राह्मण, ब्राह्मण बन गया लेकिन वेदों का पाठ छोड़ दिया, फिर से सेंसेस पे अटैच हो गया, तो उसको शूद्र बनने में समय नहीं लगेगा। It was based on individual trait not by birth, मतलब सीधी बात है आदमी को कौन सी चीज़ पसंद है, पैशन और इन्वॉल्वमेंट के ऊपर था, ना कि जन्म के आधारित था। Anyone can occupy any profession, मतलब कोई भी कौन सा काम कर सकता था। इट वॉज ओपन सिस्टम था। नेगेटिव क्या, before it was it was work based, later it became birth based due to which untouchability was born. मतलब पहले क्या था, ये काम के बेसिस पे होता था, लेकिन जैसे जैसे समय बीतता गया, लेटर वैदिक पीरियड आने लगा, इसको क्या कर दिया गया, जन्म के जन्म आधारित कर दिया गया। इसके पीछे का भी कारण था, जो ब्राह्मण थे उनको अब अहंकार जन्म ले लिया, अहम पैदा होने लगा, तो और क्षत्रियों के अंदर अहम पैदा होने लगा, तो ये डोमिनेशन जैसी बातें करने लगे। और ब्लैक एंड वाइट रेसिज्म बहुत तेज़ी से बढ़ने लगा, वाइट को सुप्रीम समझने लगे, ब्लैक को लोअर समझने लगे, और इस वजह से ये स्ट्रक्चर को बहुत रिजिड कर दिया, फ्लेक्सिबिलिटी को, फ्लेक्सिबिलिटी जो थी ऊपर नीचे आने वाली उसको ख़त्म कर दिया गया, और एक प्रकार से सोशल हार्मनी ख़त्म हो गई और एक क्लोज सिस्टम हो गया, और उसी को बहिष्कृत करे थे हमारे भीमराव अंबेडकर ने। Classification gave the concept of higher and lower human, मतलब वही बात, इस क्लास जो डिवीजन हुआ था इसमें कोई ऊपर नहीं है कोई नीचे नहीं था, इसमें तो सिर्फ हम सेंसेस और कॉन्शियसनेस की बात कर रहे थे, लेकिन अब ऊपर वाले अपने आप को सुप्रीम समझने लगे और उनका बच्चा भी पैदा होने लगा तो उसको भी सुप्रीम बना लिया। ऐसा नहीं था, कर्मों के आधार पर जो चीज़ थी वो खत्म हो गई थी, अब सीधे डेस्टिनी और बाई बर्थ कर दिया गया था। Later human class start domination over higher class start domination over lower class, यानी डोमिनेशन स्टार्ट होने लगा था कि अब लोगों को दबा दिया गया दिया गया था। और फिर धीरे धीरे चीज़ें बहुत वर्स्ट होते गई, और उसी का कारण था कि इंडिया जब nineteen fifty eighteen fifty seven में हमारा जो सती प्रथा वगैरह ये सब चीज़ें आई, मतलब बहुत सारी कुप्रथाएं पैदा होने लगी और इंसान वास्तविक धर्म के बजाय कर्मकांडों में लिप्त हो गया, और आज इंडिया को दुष्परिणाम हो गया हमारा जाति सिस्टम, जिसको आज भी हम सुलझा नहीं पाए हैं। इस बीच में पॉलिटिक्स आज भी अग्रसर है और इंसान को सेंसेस के बेस पे ही और सेंसेस तक ही लिप्त कर दिया गया, और वास्तविक ज्ञान जो उपनिषदों में था और गहराइयाँ थी उसे दूर कर दिया गया, और आज यही प्रथा चलते आ रही है। तो अब नेक्स्ट लेक्चर में हम देखेंगे क्या कहते हैं कि हमारा कास्ट सिस्टम क्या है और उसके पॉजिटिव नेगेटिव्स को देखते हुए कास्ट और Varna को डिफ्रेंशिएट करके इसको क्लोज अप करेंगे और फिर मैरिज सिस्टम को देखेंगे। इसकी पीडीएफ आपको टेलीग्राम में मिल जाएगी, उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में है। प्लीज़ लाइक करिए, लाइक से पता चलता है कि मैं काम सही कर रहा हूँ नहीं कर रहा हूँ। और अगर कोई भी क्यूरी है तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर पूछिए, डाउट जितने हैं उनको मैं रिजॉल्व करने की कोशिश करूँगा। बाकी कोई भी फीडबैक देना चाहते हैं तो आप टेलीग्राम में बिल्कुल दे सकते हैं मेरे को, और कमेंट सेक्शन में भी मैं उसका रिस्पॉन्ड दूंगा ही दूंगा आपको। Thank you so much.